साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। किसान साथियों, आज मैं आपको दिखाऊंगा दुकानदार कैसे भोले भाले किसानों को उल्लू बनाते हैं। साथियों, ये जो आप धान की फसल इस समय देख रहे हो, आप देख पा रहे होगे बहुत ही अधिक मात्रा में तना छेदक कीट लगा हुआ है। और जिन किसान साथियों की ये धान की फसल है, उन्होंने इसमें आज से दस रोज़ पहले भी एक स्प्रे की थी, लेकिन उस स्प्रे से भी इसका तना छेदक नहीं रुका। और जब किसान ने दुकानदार से बोला तो उन्होंने कहा एक पौधा धान का उखाड़ के लाना। जब दुकानदार को किसान ने धान का पौधा जाके दिखाया तो किसान भाइयों, उन्होंने इनके लिए एक फंजीसाइड हेक्साकोनाजोल 5% ईसी और साथ में एक ऑर्गेनिक कीटनाशक दे दिया है। आप देख पा रहे होंगे किसान भाइयों, एक एकड़ के लिए 30 एम एल कीटनाशक दिया है जो अर्जुन गोल्ड के नाम से आता है।
साथियों यही वो।
वो भोले भाले किसान हैं जिनको दो बार दुकानदार ने चूना लगा दिया है। साथियों, आपको बताना चाहूँगा, आज से पहले जो इन्होंने अपने धान की फसल में स्प्रे की थी, चार अलग अलग दवाइयाँ दी थी। पता नहीं किसान भाइयों कौन सी दवाएं थीं। किसान साथी बता रहे थे कि हमको चारों ही दवा एक एकड़ धान की फसल के लिए हज़ार रुपया की दी थी, लेकिन उनका स्प्रे करने के बाद भी हमारे धान की फसल में रोग ज्यों का त्यों बना हुआ है। उसके बाद ये किसान साथी अपने धान की फसल में से एक मेड़ा धान का उखाड़ के ले गए और उसको देखने के बाद दुकानदार ने आज इनके लिए एक फंजीसाइड और एक ऑर्गेनिक कीटनाशक दिया है और फिर से आज इनसे आठ सौ रुपये बना लिए। किसान साथियों, इस खेत में देखने को भी फंगस की कोई भी बीमारी नहीं है, सिर्फ किसान भाइयों इस खेत में तना छेदक लगा हुआ है। और जो दुकानदार ने इनके लिए ऑर्गेनिक कीटनाशक दिया है किसान साथियों, वैसे तो वो धान के तना छेदक में अच्छा कार्य करता है, लेकिन किसान साथियों एक एकड़ में उसकी डोज साठ एम एल रखनी होती है और दुकानदार ने तीस एम एल ही दिया है और साथ में इनके लिए एक फंजीसाइड दवा और दी है, जिसकी किसान भाइयों इन धानों में अभी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि किसान भाइयों किसी भी पौधे में फंगस के लक्षण दिखाई नहीं दे रहे। अगर इस समय dhan me बालियां निकल रही होती तो किसान भाइयों फंगस की दवा सही रहती, लेकिन किसान भाइयों अभी इन धानों में बालियां कोथ में ही हैं, जो कि इस समय इन धानों में फंजीसाइड दवा की कोई आवश्यकता नहीं है। साथियों, अधिकतर दुकानदार भोले भाले किसानों को ऐसे ही ठगते हैं। अगर वो पहली बार में ही इनके लिए कोई अच्छा कीटनाशक दे देता तो किसान भाइयों अब तक इनके खेत में काफ़ी हद तक तना छेदक कंट्रोल हो जाता।
लेकिन उस दुकानदार ने इनको दो बार ठगा है। किसान भाइयों, अब मैंने इनके लिए उसी कीटनाशक दुकान पर वापस भेजा है और इनसे कहा है कि उस दुकानदार से मेरी बात कराना। तो किसान भाइयों, आप जब भी कोई दवा लेने जाएं तो दुकानदार से यही कहें कि हमको ये दवा चाहिए, उससे ये नहीं बोलें कि हमारी किसी भी फसल में ये समस्या दिखाई दे रही है। अन्यथा किसान भाइयों, दुकानदार किसानों को ऐसे ही ठगते रहेंगे, जिससे किसान भाइयों पैसे भी अधिक खर्च होते हैं और सारी की सारी फसल भी बर्बाद हो जाती है। तो किसान साथियों, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दूसरे किसान साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जिन किसान भाइयों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि तब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।